आज हम बात करेंगे एक्सपोजर से पहले एचआईवी को रोकने के लिए दवाई, जो प्रेप यानी कि प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस के नाम से जानी जाती है। इस वीडियो में आप क्या जानेंगे, प्रेप का मतलब क्या होता है, प्रेप कौन ले सकता है, प्रेप को कैसे चालू करें, इसके अंदर कितनी और कौन सी दवाई लेनी होती है, इसकी साइड इफेक्ट क्या हो सकती है, ये कितनी सफल रहती है, एक महीने का दवाई का खर्चा क्या होता है, दवाई को कैसे लेनी चाहिए, यदि कोई इंसान डोज भूल जाए तो क्या करना चाहिए और नियमित रूप से दवाई लेने के लिए क्या चीज़ें को ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले देखते हैं प्रेप का मतलब। एक्सपोजर से पहले शरीर में शारीरिक संबंध से या तो नशा करने के इंजेक्शन से एचआईवी को रोकने के लिए जिस किस्म की दवाई का इस्तेमाल होता है वो प्रेप यानी कि प्री एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस के नाम से जानी जाती है। प्रेप कौन ले सकता है? सिर्फ ये एचआईवी नेगेटिव लोगों ही ले सकते हैं, क्योंकि ये रोकने के लिए है, ये इलाज करने के लिए नहीं है। तो जिस इंसान का एचआईवी का रिपोर्ट नेगेटिव हो, इंसान को एक से ज़्यादा पार्टनर्स हो या उसको पार्टनर का स्टेटस पता ना हो और कॉन्डोम का इस्तेमाल नहीं करता हो, पार्टनर का एचआईवी हो लेकिन उसका वायरल लोड 200 से ज़्यादा हो, और यदि किसी इंसान को पिछले छः महीने में आपने अनजान लोगों के साथ बिना कॉन्डोम संबंध रखा है या आपको एक से ज़्यादा बार गुप्त रोग का निदान हुआ है और आप बिना कॉन्डोम अनजान लोगों के साथ संबंध रख रहे हो, तो फिर आपको एचआईवी होने की संभावना ज़्यादा है। तो वो लोग प्रेप नाम की दवाई का इस्तेमाल कर कर एचआईवी होने की संभावना को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। अब प्रेप दवाई कैसे चालू करें? इस दवाई को चालू करने से पहले सबसे पहले आपको HIV AIDS specialist doctor का संपर्क करना रहेगा।
डॉक्टर आपकी कुछ लेबोरेटरी की जांच कराएंगे जिससे आपको hepatitis B, HIV, kidney, liver का स्टेटस क्या है वो पहले जांच करेंगे। सभी रिपोर्ट आ जाने पर आपकी प्रेप नाम की दवाई चालू करेंगे और उसके बाद आपको हर तीन महीने में लेबोरेटरी की जांच करानी होगी और डॉक्टर से एक बार हर तीन महीने में संपर्क करना रहेगा, जिसमें डॉक्टर्स आपकी लेबोरेटरी की जांच से आपको और कोई इन्फेक्शंस नहीं हुआ है उसकी जांच करेंगे और दवाई के कारण आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं हो रही वो पता लगाएंगे। अब इसमें कितनी और कौन सी दवाई लेनी होती है? आमतौर पर दो किस्म की दवाई का ऑप्शंस उपलब्ध है। हम पहले ऑप्शन की बात करें तो इसके अंदर हर रोज़ की एक टैबलेट लेना होता है, 24 घंटे में एक टैबलेट, लेकिन आपको उसका टाइम फिक्स करना है और उसी टाइम पे हर रोज़ दवाई लेना है। एक ही टैबलेट के अंदर दो किस्म की दवाई आएगी, एक है टीडीएफ 300 मिलीग्राम और दूसरा है एफटीसी 200 मिलीग्राम। तो इस किस्म की दवाई से आपको प्रेप में इस्तेमाल करते हो तो आपको सभी किस्म के सेक्स और नशाकारक इंजेक्शन से होने वाले एचआईवी के सामने सुरक्षा मिलेगी। अब दूसरा ऑप्शन देखते हैं जिसमें भी एक ही गोली खाना होता है, लेकिन पिछले टाइप में टीडीएफ था 300 मिलीग्राम, तो इसकी जगह पर यहाँ पर दवाई है टेफ 25 मिलीग्राम्स और एफटीसी 200 मिलीग्राम जैसी थी वैसी ही रहेगी। तो इस कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल कर कर आप योनि मैथुन को छोड़कर बाकी के सभी किस्म के मैथुन में आपको इससे एचआईवी के सामने सुरक्षा मिलेगी। तो कोई यदि एनल सेक्स प्रैक्टिस कर रहा है तो इस दवाई का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन यदि कोई वजाइनल सेक्स या बाइसेक्सुअल्स है तो उसको ये दूसरी वाली दवाई इस्तेमाल नहीं करना है, लेकिन उसको पहली वाली दवाई का इस्तेमाल करना होता है। अब एक आम तौर पर पूछे जाने वाला सवाल, यदि हम प्रेप के साथ कॉन्डोम का इस्तेमाल करना ज़रूरी रहे, रहेगा कि कॉन्डोम का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो चलेगा? तो यहाँ पर एक बात समझ लीजिए कि प्रेप आपको सिर्फ और सिर्फ एचआईवी के सामने सुरक्षा देती है, अन्य गुप्त गुप्त रोग के सामने सुरक्षा नहीं देती।
तो अन्य गुप्त रोग से बचने के लिए प्रेप के साथ साथ कॉन्डम का इस्तेमाल करना भी अत्यंत आवश्यक है। अब प्रेप कितनी सफल है? अब इस दवाई का सफलता का आधार आप इस दवाई को कितनी नियमित रूप से ले रहे हो उस पर है। यदि आप इस दवाई को ठीक से नहीं खाओगे, नियमित नहीं खाओगे, बार बार छोड़ दोगे, तो ये आपको शायद सुरक्षा ना प्रोवाइड कर सके। लेकिन यदि आप जैसे जैसे नियमितता आपकी बढ़ाते जाओगे और अच्छी रहेगी या तो सौ फीसदी रहेगी, तो आपको प्रेप से एचआईवी के सामने नब्बे से लेकर निन्यानवे फीसदी तक सुरक्षा मिल सकती है। आमतौर पर पूछे जाने वाला दूसरा सवाल, प्रेप की दवाई का खर्चा कितना है? एवरेजली हम बात करें तो प्रेप की एक महीने का दवाई का खर्चा आपको 1200 से 1500 के बीच में कुछ आ सकता है। अब दवाई को कैसे ले? जैसे आपके डॉक्टर्स बताते हैं ठीक वैसे ही ले। अपने आप दवाई में कोई भी बदलाव ना करें। अपने आप दवाई को कभी बंद ना करें। दस दिन की दवाई आपके पास बची हो तभी आप डॉक्टर का संपर्क कर कर आपके अगले महीने की दवाई का प्रबंध कर लीजिए। कोई भी डोज ना छोड़े। साइड इफेक्ट क्या होती है? ज़्यादातर लोगों को कोई तकलीफ नहीं होती या किसी किस्म की साइड इफेक्ट नहीं होती। कुछ लोगों को साइड इफेक्ट हो सकती है और इन लोगों में भी आमतौर पर एक महीने के बाद यह तकलीफ चली जाती है। अब जिसको साइड इफेक्ट हो रही है तो उसको कौन सी साइड इफेक्ट हो सकती है? इनमें से ज़्यादातर साइड इफेक्ट पेट के संबंधित हो ऐसा हो सकता है। पेट में गड़बड़ी होना, उल्टी या तो उल्टी जैसा लगना, भूख में कमी आना, दस्त लगना, सिर दर्द होना। लेकिन इनमें से भी आपको कुछ होता है तब भी आपको डरने की बात नहीं है। आमतौर पर एक महीने के अंदर आपको ये सभी साइड इफ़ेक्ट चली जाती है और बा, बाद में भी यदि किसी को कोई तकलीफ रहती है तो आप अपने डॉक्टर का संपर्क कर सकते हो।
यदि कोई डोज भूल जाए तो याद आने पे तुरंत दवाई ले लीजिए, भूला हुआ डोज। और यदि आपका अगला डोज का समय बहुत नज़दीक है, मान लो कि एक दो घंटे के अंदर ही आपको दूसरा डोज लेने का टाइम हो रहा है, तो जो भूले हुए हो उस डोज को छोड़ दीजिए, लेकिन कभी भी एक साथ में दो डोज ना ले। दवाई को नियमित रूप से लेने के लिए हमेशा आदत बनाए कि फिक्स समय पर दवाई लें। मोबाइल में अलार्म सेट करें। दवाई की बोतल को उस जगह पर रखें कि जो हर रोज़ आपके नज़र के सामने आए, जैसे कि टीवी के बाजू में, मोबाइल रखने की जगह के बाजू में, आपको पानी पीने का जगह है वहाँ से फ्रिज पर, तो आपको बार बार उसको देखते रहोगे तो आपको भूलोगे नहीं दवाई लेने का। पिल बॉक्स का इस्तेमाल करें या कैलेंडर में मार्किंग करते जाएं। यदि अभी तक आप चैनल्स के ज्वाइन करके मेंबर्स नहीं बने हो तो मेंबर बन जाइए। मेंबर लोगों के लिए स्पेशल एच आई वी एड्स का वीडियो आएगा। लाइव टॉक शोज़ में वो अपने सवाल पूछ सकेंगे। नए वीडियो के प्रीमियर शो के दौरान चैट बॉक्स में सवाल पूछकर उसका जवाब ले पाएंगे और कमेंट सेक्शंस में कमेंट कर कर उसके सवाल का जवाब प्रायोरिटी के रूप से मिल पाएगा। यदि आप मेरे से यानी कि doctor Ketan Ranpariya H I V AIDS specialist से ऑनलाइन कंसल्टेशंस करना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करिए। चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। हम हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे या तो नया वीडियो का प्रीमियर शो रखते हैं या तो लाइव टॉक शो करते हैं। Thank you.